Hello everyone, welcome to my channel. Kalyug में आज हर कोई चाहता है एक अच्छी ज़िंदगी जीना, लेकिन ये मुमकिन इसलिए नहीं हो पाता क्योंकि आज Kalyug में कोई भी चीज़ आसानी से मिल नहीं पाती उन लोगों को जो लोग सच्चाई के रास्ते में चलते हैं या फिर ईमानदारी के साथ अपना जीवन जीना चाहते हैं। हर कदम पर उनके लिए मुश्किलें खड़ी रहती हैं और ऐसे समय में भक्तगण के लिए बस एक ही सहारा है, वो है Kalyug के महानायक कल्कि अवतार का सहारा, जो साक्षात विष्णु भगवान हैं, जिनमें हैं ऐसी शक्तियाँ कि जिनके कारण आज कल्कि अवतार बन गए हैं अपराजय, यानी उन्हें कोई भी पराजित कर ही नहीं सकता। भले ही कुटिल बुद्धि वाले कली राक्षस भी अपनी ताकत का इस्तेमाल करके इस धरा पर लोगों के दिमाग में कुबुद्धि डाल रहे हैं, जिनके कारण आज का इंसान अपने आप के अंदर उस घमंड को, उस लालच को, उस स्वार्थ को ले आ रहा है, जिसके कारण वो गलत रास्ते पर चल रहा है। कभी कोई मजबूरी का ढिंढोरा पीटता है तो कभी कोई स्वेच्छा से, लेकिन आज मैक्सिमम लोग गलत रास्ते पर चल पड़े हैं और जो सच्चाई के, ईमानदारी के और अच्छाई के रास्ते पर चल रहा है उसे मुंह की खानी पड़ रही है। तो आज इंसान जो सच्चा है, जो धार्मिक है, जो आध्यात्मिक है, जो ईमानदार है, वो करे तो क्या करे, सिर्फ उसे एक ही सहारा नज़र आता है कल्कि अवतार का, क्योंकि जब Kalyug में काल बनकर कल्कि अवतार आए हैं तब उनसे ही आज भक्तों को आस लगी हुई है, क्योंकि उनके ही नाम का सहारा आज भक्तों को दिखलाई पड़ रहा है। Kalyug के महानायक या यूं कहिए Kalyug के काल, जिनके नाम से Kalyug भी थर-थर कांपता है, लेकिन कौन है ऐसा जो लगा रहा है गुहार कल्कि अवतार से कि बचा लो हमें, नहीं है तुम बिन कोई सहारा। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार द्वापर युग में द्रौपदी की लाज बचा ली कृष्ण भगवान ने, आज कौन गुहार लगा रहा है कल्कि भगवान से कि जिस तरह कृष्ण बनकर द्रौपदी की लाज बचाई भरी सभा में, उन राक्षसों से जो अपनी ही बहू बेटी को नहीं समझ रहे थे, ऐसा कुछ जिसके कारण अपनी कुटिल बुद्धि के कारण उन्होंने ऐसा घृणित कार्य कर दिया कि कृष्ण भगवान को भी साक्षात जब द्रौपदी ने गुहार लगाई तब मदद के लिए आना ही पड़ा। आज जो पुकार रहे हैं कल्कि अवतार को, उन्हें भी पता है कि अगर कल्कि से गुहार लगाई गई तो निसंदेह वही उनके जान की रक्षा करते हैं, कर सकते हैं। अदरवाइज बहुत सारे लोग कर तो रहे हैं रक्षा, फिर भी बेचैन हैं। कौन है वो आत्माएं? वो हैं गौ माताएं। गौ माता जिन्हें हम कहते हैं, जिनके दूध से बच्चों का भरण पोषण होता है, मिल्क प्रोडक्ट्स खाते हैं लोग, लेकिन आज उन्हीं गौ माताओं पर राक्षस काल बनकर टूट पड़े हैं। गौ रक्षक बहुत अधिक कोशिश कर रहे हैं, लेकिन गायों की स्मगलिंग नहीं रोक पा रहे हैं, गायों की हत्याएं नहीं रोक पा रहे हैं। और जब ऐसी परिस्थिति बन जाती है तो गाय जाए तो कहाँ जाएं? इसलिए वो चीख चीख कर पुकार रही हैं इस भरी दुनिया में कि हे कल्कि अवतार, हे Kalyug के काल, टूट पड़ो उन पर जो कर रहे हैं हमारी हत्याएं, जो तस्करी कर रहे हैं हमारी। हमने तो निस्वार्थ भावना से प्राणियों की रक्षा की, उनके बच्चों की रक्षा की, हमारा दूध सभी के काम आया। लेकिन आज देख लो प्रभु, हम ही हो गए हैं असहाय, कोई नहीं हमारा तुम्हारे बिना। तो जिस प्रकार बचा ली जान आपने भक्तों की हर युग में, द्रौपदी की लाज बचा ली, आज हे कल्कि आपके पास वो शक्तियां हैं कि यदि आप चाहें तो हमारी जान बच सकती है। वैसे भी कहा गया है Kalyug के अंत में जब सारी गायें इस दुनिया से पलायन कर जाएंगी, क्योंकि एक ऐसा समय आएगा जब एक भी गाय इस धरती पर नहीं बचेगी और गंगा नदी भी सूख जाएगी, माँ गंगा भी यहाँ से चली जाएंगी, तब Kalyug खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये धरती रहने लायक बचेगी ही नहीं। तो गुहार सुनेंगे कल्कि अवतार उन गौ माताओं की जो आज लगातार अपनी पीड़ा पहुंचा रही हैं कल्कि अवतार तक। गौ रक्षक लाख कोशिश करके भी न गौ तस्करी को रोक पा रहे हैं, न गायों की हत्याएं रोक पा रहे हैं। बस सिर्फ अब एक ही सहारा है कि भगवान कल्कि कुछ कर दे ऐसा कि रुक जाए गायों की तस्करी और गौ माताओं की जान, जिनके कारण आज हमारे बच्चे, पूरा संसार आज उस दूध के कारण हेल्दी बना हुआ है, हेल्दी फूड मिल रहा है, लोगों को पीने के लिए एक अच्छा दूध नसीब हो रहा है। लेकिन देखिए, जिसने दिया लोगों को जीने का सहारा, आज वही बन गए हैं उसके प्राण लेने के लिए तैयार। तो सिर्फ और सिर्फ Kalyug में काल बनकर आए हुए कल्कि अवतार ही गायों की जान बचा सकते हैं, गौ तस्करी को रोक सकते हैं और गायों को जो निर्मम हत्याएं उनकी हो रही हैं सिर्फ अपने भोजन के लिए, उन दहशी दरिंदों से, उन वहशी दरिंदों से सिर्फ और सिर्फ कल्कि अवतार ही गायों को बचा सकते हैं। तो गौ माताएं लगा रही हैं गुहार, ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार द्रौपदी ने लगाई जब उसके पास कोई और रास्ता नहीं बचा, श्री कृष्ण से लगा दी गुहार और श्री कृष्ण ने बचा ली द्रौपदी की लाज। Thank you very much for watching my video.